हेलो बच्चों, नमस्ते, कैसे हैं आप सब? होपिंग that आप सब बहुत बहुत अच्छे होंगे। लेकिन मैं जानता हूं आप सभी के माइंड में बहुत सारे थॉट्स चल रहे होते हैं और हम काम कम करते हैं, सोचते बहुत ज़्यादा हैं, प्लानिंग में बहुत सारा समय चला जाता है। जो बच्चे बारहवीं क्लास में हैं वो स्कूल को मैनेज करने में काफ़ी डिफ़िकल्टी, स्कूल और JEE प्रिपरेशन में दिक्कत आती है, और जो ड्रॉपर हैं उनको समझ नहीं आता कि इतने कम समय में सिलेबस कंप्लीशन कैसे करेंगे और मॉक टेस्ट कहाँ से देंगे, प्रैक्टिस और रिवीजन का टाइम कैसे निकालेंगे। तो बच्चों, आप सभी स्टूडेंट्स के लिए जिनका पहला गोल ये है कि भाई हमें पहले तो JEE Main 2024 का पहला अटेम्प्ट फोड़ना है, एक अच्छी रैंक हासिल करनी है और उसके बाद बिल्कुल रिलैक्स होके मज़े से jee advanced की तैयारी करनी है, तो आराम से शांति से बैठ जाइए अपने पास अभी जल्दी से जाइए और आसपास पेन पेपर है तो जल्दी से उठा लीजिए वीडियो को पॉज करके। होपिंग that आप सभी ने उठा लिया, पेन पेपर है आपके पास, वो होना बहुत ज़रूरी है। तो जो भी आपके रेलेवेंट इसके अंदर पॉइंट्स होंगे ना बच्चों, वो आप ज़रूर नोट करिएगा, ठीक है, because it can be life changing for all of you अगर आप ये बातें अप्लाई करते हैं। तो इसलिए शांति से बैठ जाइए, ध्यान से सुनिए। It's not just another strategy video, okay, it's very important for all of you. तो बच्चों शुरू करते हैं कहानी में ओवरऑल क्या है, गेम क्या है। देखिए JEE Main 2024 में उस दिन एग्जाम में जो डी डे है उस दिन हम अच्छा तभी कर पाएंगे जब हम बहुत प्रैक्टिस करेंगे। याद रखिए, सबसे पहले ही बता देना चाहता हूं बच्चों, self study is the key. जितने सवाल आप ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे, जितना ज़्यादा आप रिवीजन करेंगे, उतना आपका कॉन्फिडेंस हाई होगा, और जितना कॉन्फिडेंस हाई होगा, मॉक टेस्ट जितने ज़्यादा दोगे आप, और मॉक टेस्ट देने के बाद रिवीजन करोगे, एनालिसिस करोगे, स्कोर क्यों नहीं आएगा? ज़रूर आएगा ना, ऑब्वियस सी बात है। यानी सबसे बड़ी बात है self study is the key. Every day जितने नंबर ऑफ आवर्स, जितनी क्वालिटी से आप स्टडी करते हैं, उतना ही आपकी रैंक बेहतर आती जाती है। ये बात बहुत ही ऑब्वियस सी है, लेकिन ज़्यादातर स्टूडेंट्स इसी बात को फॉलो नहीं कर पाते हैं। तो पहली चीज़ मैं आप सभी को बताना चाहता हूं बच्चों, you have to break the mental barrier. क्योंकि जो बच्चे अभी बारहवीं क्लास में हैं, जिनका क्लास इलेवन बिल्कुल अच्छा नहीं गया, या जो बच्चे अभी ड्रॉपर हैं लेकिन उनके बेसिक अच्छे नहीं हैं, तो बहुत सारे बच्चों में बिलीफ ही नहीं होता, विश्वास ही नहीं होता कि यार मैं अच्छा कर पाऊंगा कि नहीं कर पाऊंगा। तो सबसे पहले ये मेंटल बैरियर अपने दिमाग से ब्रेक कर दीजिए। एक बात आपने सभी ने सुनी होगी, मन के हारे हार है, मन के जीते जीत। ये ट्रुथ है। अगर आप सभी ने एक कहा जाता ना, the person who says he can and the person who says he can not, both are usually right. तो इस बात को समझ लीजिएगा, I think ये बात आपके दिल पे जरूर लगी होगी। तो क्या आप मेंटल बैरियर ब्रेक करने को तैयार हैं? याद रखिए, सिर्फ हार्ड वर्क से नहीं होगा। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो हार्ड वर्क करते हैं लेकिन उनको रिजल्ट नहीं मिलता है। क्यों नहीं मिलता है? क्योंकि सोचते, ओवर थिंकिंग बहुत करते हैं और रियल हार्ड वर्क उनका कम होता है। कई बार वो सही डायरेक्शन में नहीं होता। तो आपके हार्ड वर्क को सही डायरेक्शन देने के लिए मैं हूं ना, आज का पर्पस ही ये है कि आपके हार्डवर्क को सही डायरेक्शन मिल जाने वाली है। तो बच्चों सबसे पहले ये मन में ढाल दीजिए कि ये मेंटल बैरियर है और ये हमें तोड़ना है, है ना। जब तक हम खुद पे विश्वास नहीं करेंगे, जब तक हमें खुद में कॉन्फिडेंस नहीं आएगा, तब तक हम एग्जाम को अच्छी रैंक से क्रैक नहीं कर पाएंगे। नाउ द पॉइंट इज, ये कैसे इंप्रूव कैसे करें, how to improve the confidence. तो देखिए, सबसे पहले जब ये टीनेजर अवस्था हमारी होती है तो हम काफ़ी सेल्फ कॉन्शियस होते हैं। दो पिंपल निकल आए तो उसी से टेंशन में आ जाते हैं कि यार कोई मेरे को देखेगा तो क्या सोचेगा। बहुत सारी टेंशन्स में हम इस समय होते हैं, I know that very clearly. हम बहुत सेल्फ कॉन्शियस होते हैं। तो सभी को सबसे पहले अपना ध्यान रखना चाहिए हेल्थ का, यानी अगर आप फिजिकली फिट हैं, एक्टिव हैं, तो आपकी इम्यूनिटी अच्छी रहेगी, बार बार बीमार नहीं पड़ोगे। क्योंकि जर्नी में यार जब बीमार पड़ जाते हैं ना तो एक अच्छा ब्रेक आ जाता है, और वो जब अच्छा बड़ा ब्रेक आ जाता है तो वो एक्चुअली नुकसान कर जाता है, हमारे फ्लो को तोड़ देता है। यानी हेल्थ हमें अच्छी रखनी है, जिसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट है आपका स्लीप साइकिल। यानी रात को चमगादड़ों की तरह बेटा आपको जगे नहीं रहना है, आपको 10 या 11 बजे तक सो जाना है। कोई भी बच्चा ये बोले, अब कई ठल्लू सोच रहे होंगे कि नहीं सर मुझसे नहीं हो पाता है। अगर नहीं हो पाता है तो छोड़ दो फिर आईआईटी एनआईटी का ड्रीम, वो भी छोड़ दो अगर नहीं हो पाता है तो। जो बच्चे ये बोलते हैं ना मुझसे नहीं हो पाता है, नहीं कर पाते, तो कैसे करोगे फिर? फिर छोड़ो, फिर सपने भी छोड़ो, बड़े सपने मत देखो। क्यों देखते हो बड़े सपने? इसीलिए मैं स्ट्रिक्टली बोल रहा हूं, 10 से 11 बजे तक आपको सो जाना है। सुबह 5 या 6 बजे आपको उठ जाना है। 6 बजे इज द लास्ट. उठने के बाद every single day make sure आप एक्सरसाइज जरूर करें। कोई किताबी कीड़ा हर समय बने रहने का जरूरी नहीं है। कई बच्चे सीधा उठेंगे, हाथ मुंह धोएंगे और पढ़ना चालू कर देंगे। इवन कई पेरेंट्स को भी ये वहम होता है कि उनका बच्चा अगर किताब लेके बैठा हुआ है तो बहुत, अ, समझदार बुद्धिजीव है और इस ये बहुत ही कितना शिद्दत से पढ़ रहा है, लेकिन उसका दिमाग तो चल नहीं रहा है ठीक से, समझ रहे हो? तो फिजिकली एक्टिव होने के लिए सुबह फ्रेशन अप होके कम से कम चाहे 20 minute, half an hour exercise जरूर करो, थोड़ा जॉगिंग करके आओ, फ्रेश एयर लेके आओ, ठीक है। फिर उसके बाद मंदिर में जाइए, आपके वहाँ पे मंदिर तो एक ज़रूर होगा, है ना, छोटा सा मंदिर होगा या घर में होगा, जहाँ पे भी, वहाँ पे जाके थोड़ी पूजा करिए, कोई भी प्रेयर, कोई भी, बस भगवान को याद करिए। 5 मिनट 10 मिनट भी बहुत है प्रभु के लिए, जिनने हमको बनाया। अगर उनके लिए हम दिन में 5 मिनट भी नहीं निकाल पाए तो हमारी ज़िंदगी व्यर्थ है बेटा। वही तो हमें पावर देंगे, वही तो हमें वो कॉन्फिडेंस देंगे। मैं बता रहा हूँ, ये करके देखिए, चाहे आपको बिलीफ हो चाहे नहीं हो, but do that, it will help you. Okay, अब दिन की शुरुआत आप बहुत अच्छे से करोगे तो समझ लो कितनी पावरफुल शुरुआत है दिन की, कितनी पावरफुल शुरुआत है। तो दिन की शुरुआत बहुत अमेजिंग करनी है। इस चीज़ से आपको अपने माइंड पे भी कंट्रोल आएगा। यानी मैं जानता हूं इस समय हमारी चित्तवृत्ति बहुत ज़्यादा होती है, मतलब भाई हमारा मन करता है कि हम वेब सीरीज देखें, हमारा लड़की है तो लड़के के प्रति आकर्षण है, लड़का है तो लड़के के प्रति आकर्षण है, ये होना बहुत ही ऑब्वियस है, नेचुरल है। लेकिन ये मन में विचलित अवस्था you know बहुत ज़्यादा हो जाती है अगर हम फिजिकली फिट नहीं हैं और हमारा फूड जो है वो हम बहुत ज़्यादा अगर जंक फूड खाते हैं, लाइट फूड नहीं खाते, तो हमारा मन और ज़्यादा विचलित होता है और एनिमल लाइक इंस्टिंक्ट्स हमारे अंदर आते हैं। तो I will advise you strongly कि आप सभी जितना सात्विक फूड खाएं, हल्का फुल्का खाएं, that would be great for you. बहुत अच्छा रहेगा, मन शांत रहेगा। नहीं तो कंट्रोल करने में फाइट बहुत रहेगी बच्चों, और हम हमें अपनी एनर्जी को अगर वेस्ट करते रहेंगे, आप समझ रहे हो ना, जो बहुमूल्य लाइफ फोर्स है हमारे अंदर, अगर उसको हम वेस्ट करते रहेंगे तो हमें नींद भी ज़्यादा आएगी, सारा दिन ऐसे ही पड़े रहेंगे। समझ रहे हो ना मैं क्या कहना चाह रहा हूँ? सारा दिन पड़े रहेंगे लेकिन पढ़ नहीं पाएंगे। पड़े रहने में और पढ़ने में ज़मीन आसमान का फ़र्क है बच्चों, है ना? तो अगर आप चाहते हो कि आप पढ़े ना रहो, आप पढ़ते रहो, आप में वो एनर्जी रहे, वो शक्ति रहे, वो पावर रहे, तो शक्ति को बचा के रखना है, जिसके अस्त्र शस्त्र मैं दे रहा हूं, क्योंकि कहना बहुत आसान है। सभी कहते हैं कि डिस्ट्रैक्शन मत करो, ये मत करो, वो मत करो, कहना आसान है, करें कैसे? मन को कंट्रोल में कर लिया तो सब जीत गए भाई, जग जीत गए। तो उसका अस्त्र शस्त्र मैंने बताया। अगली चीज है, ये सारी बातें तभी आपको समझ में आएंगी, आप तभी अप्लाई कर पाओगे जब ये करोगे। दूसरा, हैविंग हायर वाइब्रेशंस। आप ऐसी संगति में रहिए, ऐसे लोगों से इंटरेक्ट करिए जो आपकी फ्रीक्वेंसी को हाई करते हैं, यानी आपका कॉन्फिडेंस बढ़ाते हैं। अभी आज पेन पेपर आपने ले ही रखा है सभी ने, है ना? सभी के पास नहीं है तो अभी भी रख लो। एक लिस्ट बनाइए ऐसी कौन कौन सी एक्टिविटीज हैं जिनसे आपका कॉन्फिडेंस लूज होता है। आइडेंटिफाई those activities और उन एक्टिविटीज को मिनिमाइज करते जाइएगा। नहीं तो क्या होगा, परेशानी रहोगे, बहुत दुखी रहोगे आप, कैसे पढ़ाई करोगे? तो वो एक्टिविटीज आइडेंटिफाई करिए। दूसरा, mantra chanting can really help you. Mantra chanting बहुत ही हेल्पफुल होता है, बीजाक्षर होते हैं वो, and they will connect you directly to the divine. और उसमें इतनी शक्ति होती है, इतनी पावर होती है कि आप कुछ भी कर सकते हो यार। एग्जाम तो एक बहुत छोटी चीज है, बहुत छोटी चीज है। दुनिया में लोग क्या क्या नहीं कर पाते। कॉस्मोस की पावर देखिए आप, पूरा यूनिवर्स देखिए, एक एग्जाम तो तुच्छ सी चीज है बच्चों। उस डिवाइन से, उस सुप्रीम से, भगवान से, अल्लाह से मांगिए आप सभी। तो उसके लिए मंत्र उच्चारण बहुत जरूरी है, जिसमें हरे कृष्णा महामंत्र आपको बहुत हेल्पफुल हो सकता है, गायत्री मंत्र बहुत हेल्पफुल हो सकता है, महामृत्युंजय मंत्र आपके लिए बहुत हेल्पफुल हो सकता है।
ये बैकग्राउंड में रन होते रहेंगे, चाहे आप सिर्फ सुन लो तो भी आपकी पढ़ाई में कभी बाधा नहीं आएगी। आप ट्राई करके देख लीजिएगा। नॉर्मल म्यूजिक चला लो आप, कोई भी गाने इतने सारे, वो आपके चित्त में वृत्ति करेंगे। नॉर्मल म्यूजिक मत चलाइए, वो आपको नुकसान करेंगे। लेकिन यहीं पे आप सभी भजन चलाइए या आप सभी फॉर एग्जांपल ये मंत्रास चलाइए, आपकी पढ़ाई इतनी सुकून भरी हो जाएगी बच्चों, आप सोच भी नहीं सकते। तो आप सभी को मैंने अस्त्र शस्त्र दे दिए हैं, नोट कर लिए ना अस्त्र शस्त्र। सही स्लीप, सही खाना, सही सोना, सोना और एक्सरसाइज करना एंड भगवान को याद करना, मंत्र उच्चारण करना। ये रेगुलर अगर आप में हैबिट्स हैं, सही संस्कार अगर आपके हैं, तो तभी तो आप ये सब चीजें कर पाओगे, है ना। और सबसे बड़ी बात, खुश रहोगे, है ना। डिप्रेशन का डी भी नहीं आएगा आपके आसपास अगर मैं जो ये बातें आपको बताई हैं ये आप करोगे तो। डिप्रेशन का डी भी नहीं आएगा आपके पास कभी भी जिंदगी में। एग्जाम तो छोड़िए, समझ रहे हो, करना शुरू करो, ये बहुत जरूरी है तुम्हारे लिए, है ना। अब बात यह है कि कंसेप्चुअल स्ट्रेंथ कैसे इंप्रूव करें, सिलेबस कंप्लीशन कब तक करें। तो देखिए, आप किसी भी कोर्स में अगर एनरोल्ड हैं या होने वाले हैं, उसको रिलीजियसली फॉलो करें। कई बार क्या होता है, हम जिस भी कोर्स में एनरोल्ड होते हैं, हम उस पर ना ट्रस्ट करके हम कहीं और मुंह मार रहे होते हैं, यानी वहां ना देख के कहीं और। अरे भाई, ऐसे तो आपको हमेशा कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ कमी लगेंगी। अगर आपने, क्योंकि हर इंस्टीट्यूट में हर जगह कुछ ना कुछ कमी होती है, हर टीचर परफेक्ट भी नहीं होता है, समझ रहे हो। खुद में इंप्रूवमेंट करो आप। तो अगर आपने डिसेंट कोचिंग चुना है तो उसके कोर्स को बच्चों रिलीजियसली फॉलो करिए। प्योर सेल्फ स्टडी जो है, प्योर सेल्फ स्टडी, खुद से प्लानिंग करना मैं रिकमेंड नहीं करता, क्योंकि इसमें क्या होता है बच्चों, बहुत सारी प्लानिंग लगती है, डाउट सॉल्विंग भी चाहिए होती है, गाइडेंस भी चाहिए होती है। खुद से ये करना बड़ा डिफिकल्ट हो जाता है, तो ज़्यादातर के लिए वो पाथवे एप्लीकेबल नहीं है। I would advise कि भाई जो भी ड्रॉपर्स हैं खुद से कमाल करने की कोशिश ना करें, आपके करियर का सवाल है, चंद पैसे बचाने के लिए ये गलती ना करें, ठीक है। अब यहां पे मैं आपको बताना चाहता हूं कि कंसेप्चुअल स्ट्रेंथ इंप्रूव करने के लिए जो क्लास में पढ़ाया जाता है, मेक श्योर कि नोट्स जरूर बनाएं, क्योंकि वही नोट्स आपको रिवीजन करने में हेल्प करेंगे। क्या आप नोट्स बनाते हो, अच्छे से बनाते हो और क्लास में पूरे ध्यान से सुनते हो? हम्म, अगर हाँ तो आपका 50% कार्य यहीं पे हो जाता है। क्योंकि क्लास में अगर मुझे समझ में आ गया, क्लास में अगर मैं सवाल कर पाया, तो घर में भी होने के चांस, होमवर्क भी अच्छे से होगा ना। तो क्लास में अगर आप उस साइकिल के थ्रू, ये जो मैंने बताया सुबह उठ के बढ़िया से उसके बाद क्लास व्लास करोगे तो फोकस बनेगा बच्चों, फोकस बनेगा तो फोकस से कुछ भी हो सकता है।
तो आपको क्लास में समझ में आएगा, क्लास में नोट्स बनाओ और रिवीजन में वही बहुत काम आएंगे। जब सवाल क्लास में दिए जाएं बच्चों तो उन सवालों को ढंग से अटेम्प्ट करिएगा, नहीं तो हम बहुत ही कैजुअली अप्रोच करते हैं। हम सोचते हैं क्लास में गलत भी हो गया तो क्या, नहीं, हर सवाल को एग्जाम मोड में करें, यानी इस तरह से एज्यूम करें कि ये सवाल एग्जाम में आ गया तो कैसे करोगे, क्या उसमें ऐसे ही जवाब दे दोगे? नहीं ना, नेगेटिव मार्किंग है ना। तो हर सवाल को इस तवज्जो के साथ करें कि यार नेगेटिव मार्किंग है, मुझे ढंग से ट्राई करना है। तो वो हैबिट, एग्जाम लाइक टेम्परामेंट, आपका जो मनस्थिति है वो हमेशा वैसी रहेगी कि कोई भी सवाल मेरे सामने आएगा मैं उसको अटमोस्ट सिंसियरिटी से अटेम्प्ट करूंगा। कंसेप्चुअल स्ट्रेंथ को इंप्रूव करने के लिए सब्जेक्ट को फील करना बहुत ज़रूरी है। अगर हम किसी भी सब्जेक्ट को इंटरेस्ट से पढ़ते हैं, जैसे मैथमेटिक्स में it's mainly about practice, लेकिन फिजिक्स और केमिस्ट्री में अगर आप सब्जेक्ट को इंटरेस्ट से पढ़ते हो, अंडरस्टैंड करते हो, तो आपको मजा आता है। ये joy, you you have you know blessings, bliss feel होता है कि यार सब कुछ मेरी दुनिया जो आसपास है ये इससे रिलेटेड है। जैसे कि फॉर एग्जांपल फिजिक्स में हम ऑप्टिक्स पढ़ रहे होते हैं तो ऑप्टिक्स से अपने को समझ में आता है यार कैसे ये हम देख पा रहे हैं, कैसे हमारे जो चश्मे हैं वो वर्क करते हैं, किस तरीके से पूरी दुनिया दिख रही है, कैसे इमेजेस फॉर्म हो रही है। Isn't it so beautiful बच्चा, isn't it so beautiful? Electro में हमें पता लगता है कि जो ये करंट फ्लो होता है, सब जगह इलेक्ट्रिसिटी है, जो ये प्रोसेस अभी चल रहा है ये कैसे हो रहा है। Isn't it fascinating, right? तो सब्जेक्ट को फील करो। उसके बाद सेलेक्टिव बुक रीडिंग करो। अपने टीचर्स से ज़रूर पूछिए कि सर क्या मुझे कोई बुक सेलेक्टिवली पढ़नी चाहिए। कुछ कुछ रिकमेंड आपको की जाएंगी। और ये जो पर्टिकुलर किताब है बच्चों, अगर आप उनका सेलेक्टिव पार्ट पढ़ोगे, गारंटीड है आपका कॉन्फिडेंस ज़रूर बढ़ेगा, ज़रूर बढ़ेगा बच्चों। अब उसके बाद मैं आप सभी को बताना चाहता हूं कि अब आप सिलेबस कंप्लीशन करेंगे, कंसेप्चुअल स्ट्रेंथ को इंप्रूव करते जाएंगे। लेकिन एक बात मैं आपको गारंटी दे देता हूं कि अगर आप सिर्फ थ्योरी में फंसे रहेंगे, सिर्फ थ्योरी करते रहने से कॉन्फिडेंस आपका नहीं बढ़ने वाला, कुछ नहीं होने वाला। बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं, थ्योरी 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 में लगे रहते हैं, आसान आसान क्वेश्चंस में फंसे रहते हैं, और जब रियल एग्जाम आता है या मॉक टेस्ट आ जाता है तो फैल जाते हैं। यानी याद रखिए, कोई कंसेप्चुअल स्ट्रेंथ किसी काम की नहीं है अगर आप प्रैक्टिस नहीं करते हैं और मॉक टेस्ट नहीं देते हैं। प्रैक्टिस के लिए सबसे अच्छा मटेरियल आपके लिए क्या है? ऑब्वियस सी बात है, जो JEE Main के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं, खास तौर पे पिछले चार साल के इतने सारे चैप्टर वाइज पीवाईक्यू हैं, वो आपको एक एक सवाल ढंग से करना है। एक एक सवाल। सबसे गोल्डन मटेरियल जो आप सभी के लिए है वो मैं आप सभी को बता देता हूं, वो है हमारा JEE Main का पीवाईक्यू।
उसके अलावा आप में से जो स्टूडेंट्स वॉरियर या एकलव्य बैच में है, वहां जो हम स्टडी मटेरियल देते हैं उसमें खास तौर पे जो डीपीपीज आपको मिलती हैं, they are must do along with the lectures. जो बच्चे किसी और कोचिंग में पढ़ते हैं वॉरियर एकलव्य के अलावा, वो वहां का मटेरियल कर सकते हैं, लेकिन ध्यान रखिए पहले पीवाईक्यू करिए। नॉर्मली होता क्या है, कोचिंग्स में कई बार इतना ज़्यादा मटेरियल दे दिया जाता है कि हम कर ही नहीं पाते हैं, समय कम है ना हमारे पास, कैसे करेंगे इतना कुछ। तो इसीलिए मैं बोल रहा हूं कि पहला प्रायोरिटी JEE Main पीवाईक्यू करिए। आप में जो स्टूडेंट्स एकलव्य वॉरियर बैच में एनरोल्ड है, मैं कहना चाहता हूं कि इवन हमारा जो मटेरियल है उससे भी ज़्यादा प्रायोरिटी पे क्या होगा, JEE Main पीवाईक्यू, ये पहली प्रायोरिटी है। प्लस एडवांस्ड के कुछ अच्छे क्वेश्चन सिंगल करेक्ट वाले आप कर सकते हो। JEE advanced के अच्छे क्वेश्चन करने का बेनिफिट क्या होता है कि उसके बाद JEE Main के सवाल हमें क्या लगते हैं, आसान लगते हैं। तो एडवांस्ड के भी कुछ क्वेश्चंस हमें जरूर करने चाहिए हर सब्जेक्ट में, हर चैप्टर में, बढ़िया रहता है। कभी-कभी JEE Main में आ भी जाते हैं एडवांस लेवल के क्वेश्चन, खासतौर पे मैथमेटिक्स में। तो बच्चों आपको पता लग गया कि गेम है सारा सेल्फ स्टडी का। याद रखिए मेंटल बैरियर तभी टूटेगा जब आप अपनी वाइब्रेशंस को हाई रखेंगे। You are strong, you can do it बच्चों, लेकिन उसके साथ साथ the game is to practice. अब जो स्कूल गोइंग बच्चे हैं वो कहते हैं सर सेल्फ स्टडी का टाइम नहीं मिलता है, स्कूल भी जाना होता है, कोचिंग भी होता है। तो बच्चों मैं आप सभी को बताना चाहता हूं कि जब भी आपकी क्लास होती है treat it like a self study, क्योंकि स्कूल में भी आप थ्योरी पढ़ते हैं बहुत बार, तो स्कूल में बोर्ड्स की तैयारी आपकी हो जाएगी और जब जब क्वेश्चन मिले क्वेश्चन को लिख लिख कर देखें, यानी क्लासेस को ही आपको सेल्फ स्टडी में कन्वर्ट करना पड़ेगा। You have to attempt more and more questions during the classes itself. That is the only way for you. You have to highly focus, क्योंकि आपको अलग से सेल्फ स्टडी का समय कम मिलेगा। अब यहां पे मैं आपको एक बताना चाहता हूं कि अगर आप एवरी सिंगल डे अराउंड 50 से 100 क्वेश्चंस कर लेते हैं, 50 से 100 क्वेश्चंस करते हैं, तो बच्चों मिनिमम 10 से 15 हजार क्वेश्चंस आप कर पाओगे अभी से लेके JEE Main तक। अब आप खुद सोचिए, अगर 10 से 15 हजार सवाल आपने कर लिए तो आप ही बताओ क्या आपको कोई रोक सकता है? क्या आपको कोई रोक पाएगा? नहीं। जो मैं आज बता रहा हूं अगर वो आपने फुलफिल कर लिया तो आपको कोई नहीं रोक सकता। मैं आज बोल रहा हूं, you don't have to see, कोई और स्ट्रेटेजी देखने की जरूरत नहीं है। जो मैं आज बता रहा हूं बच्चों इसको फॉलो करिए। अच्छा एक चीज मैं आपको बता रहा हूं, लाइक तो आपने कर ही दिया होगा है ना, कमेंट सेक्शन में मुझे बता दीजिएगा कोई भी परेशानी आप फेस कर रहे हो, चाहे आप एज अ ड्रॉपर फेस कर रहे हो या एज अ ट्वेल्थ ही फेस कर रहे हो, कमेंट सेक्शन में डिटेल में लिखिएगा and I will see each and every comment. और उसमें जहां मैक्सिमम परेशानी आएंगी, जिन पे मैक्सिमम लाइक्स आएंगे, उस पे मैं वीडियोस लेके आऊंगा, जल्दी ही लेके आऊंगा, है ना। और दूसरा, आप टेलीग्राम कम्युनिटी जो हमारी है बच्चों उसका हिस्सा बन जाओ, सभी के सभी।
कमेंट सेक्शन इधर डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, उसका सभी हिस्सा बन जाना, क्योंकि वहाँ इस पूरी जर्नी में अभी से लेके JEE advanced तक आप सभी को मैं गाइड करने वाला हूँ। वहाँ पे भी मैं कई बार बच्चों को गाइड करता रहता हूँ, इसी में मुझे अच्छा लगता है आप सभी की हेल्प करना, तो उसका हिस्सा आप सभी जरूर बनिएगा, है ना। चाहे आप किसी भी कोचिंग में पढ़ते हैं या आप ATP STAR से अपनी जर्नी को स्टार्ट करने वाले हैं, जैसे भी हैं आप वहाँ पे आइए, आपको सारी गाइडेंस, बहुत सारा मटेरियल भी कई बार important bullseye material planning free of cost मिलती है, तो आप उसका हिस्सा बनिए बच्चों। तो यहाँ पे ये क्वेश्चंस आपको करने हैं, मैंने बता दिया सबसे इंपॉर्टेंट मटेरियल कौन सा है। तो याद रखिए बच्चों, बुल्सआई, बी बुल्सआई, बुल्सआई का मतलब highly focused, limited material and maximum revision is the key. सबसे बड़ा ब्लंडर स्टूडेंट क्या करते हैं, अपने कोचिंग पे बिलीफ ना रखे, वो बहुत सारा मटेरियल, बहुत सारी किताबें, बहुत सारी स्ट्रेटेजी सुन सुन के पगला जाते हैं और इतना और डिस्ट्रैक्ट हो जाते हैं। बट की क्या है? Key is to have limited material and maximum practice and revision. बच्चों ध्यान रखिए, लिमिटेड मटेरियल को maximum practice is the key. आप ही बताओ खुद से, क्वांटिटी और क्वालिटी में ज्यादा इंपॉर्टेंट क्या है? What is more important? Quantity ज्यादा इंपॉर्टेंट है या क्वालिटी ज्यादा इंपॉर्टेंट है? मैं आपको बता रहा हूं, एक डिसेंट क्वांटिटी भी इंपॉर्टेंट होती है, यानी ऐसा नहीं है कि दो क्वेश्चन कर लिए और खुश हो गए, हाँ भाई बहुत मजा आ गया, नहीं। एक ऐसी क्वांटिटी मिनिमम आपको करनी चाहिए जिससे आपसे जो नए नए सवाल हैं या उस चैप्टर के सवाल आपसे बन जाए, कॉन्फिडेंस आ जाए। बहुत बार बच्चे मुझसे पूछते हैं कि सर पर चैप्टर में कितने क्वेश्चंस करूं? मैं आपको कहना चाहता हूं बच्चों, उतने नंबर ऑफ क्वेश्चंस करो जिससे जो अच्छे सवाल हैं वो आपसे बन जाए, कॉन्फिडेंस आ जाए, उतने क्वेश्चंस कर लो। चाहे अब कई बच्चों को हजार क्वेश्चन करके भी कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा, तो यानी वो ढंग से अटेम्प्ट नहीं कर रहे। एक और बहुत बड़ी बात मैं आपको बताना चाहता हूं, ये क्यू ग्रेटर देन क्यू क्या है? क्वालिटी ग्रेटर देन क्वांटिटी। यानी अगर आपने 40 सवाल भी किए, मैं बता रहा हूं एक बच्चे ने मान लो 30 सवाल किए दिन के और हाई क्वालिटी अटेम्प्ट किया, यानी किसी भी सवाल पे गिव अप नहीं मारा, अच्छे सवाल पे फाइट मारा, चाहे उससे वो बाद में हुआ नहीं सॉल्व, लेकिन उसने दिमाग तो लगाया। जब वो दिमाग लगाएगा तो उसी से आपका ब्रेन का डेवलपमेंट होगा और ये मान लीजिए आप एग्जाम के लिए तैयार हो जाओगे, है ना। यानी गेम है सवाल को ठीक से अटेम्प्ट करने का। बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो कहते हैं सर मैं हार्ड वर्क बहुत करता हूं, मार्क्स नहीं आते, रिजल्ट्स नहीं आता। इसलिए नहीं आता बेटा क्योंकि आप डाउट बहुत पूछते हो, आप सॉल्यूशंस पे जल्दी से जंप करते हो। तो ऐसे केस में सिर्फ किताबें लेके बैठे रहने से काम नहीं चलेगा। तो बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, जरूर लिख लेना कि attempt the question properly even if it takes time, क्योंकि यहाँ पे जो समय लगाओगे ज्यादा एक सवाल पे, एग्जाम में वही पर क्वेश्चन आपका समय बच जाएगा। नहीं तो यहाँ पे अगर आप समय कम लगाओगे पर क्वेश्चन, तो याद रखिए एग्जाम में पर क्वेश्चन आपको ज्यादा समय देना पड़ेगा और आपकी रैंक पीछे होती जाएगी।
Do you understand बच्चा? I think you got it, you got the point. अब बच्चों मॉक टेस्ट पे अभी मैं जाने वाला हूं, उससे पहले मैं आप सभी को बता देता हूं, ये सारी जो प्रॉब्लम्स है ना, इनका वन स्टॉप सोल्यूशन तब होता है जब हमें पर्सनल गाइडेंस मिले, मेंटरशिप मिले, उसके अलावा हमें रेलेवेंट मटेरियल मिले, यानी ऐसा ही मटेरियल अगर हमें मिले जिससे एग्जाम में क्वेश्चन आए, वैसे ही पढ़ाया जाए जिसमें हमारे कंसेप्ट जो है बहुत ही स्ट्रांग हो जाए। तो बच्चों इसका वन स्टॉप सोल्यूशन हम आप सभी के लिए लेकर आ रहे हैं। एकलव्य बैच हमारा है बच्चों, आप सभी का है, हमारा क्या आप सभी का है। एकलव्य बैच है एक्सक्लूसिवली फॉर JEE Main 2024। इसका फेज 2 जो है वो नाइन्थ ऑफ मे से आ रहा है। सिमिलरली वॉरियर जो बैच है ये JEE Main and advance 2024 के लिए है। इसका भी फेज 2 जो है वो नाइन्थ ऑफ मे से आ रहा है। इसका हिस्सा आप ज़रूर बने बच्चों, चाहे आप ट्वेल्थ मूविंग हैं, चाहे आप एक ड्रॉपर हैं, क्योंकि इसमें इलेवन ट्वेल्थ दोनों का कोर्स कराया जाएगा। सबसे पहले क्लास 11 के जो बेसिक चैप्टर्स हैं वो कराए जाएंगे, ताकि जो इलेवंथ वेस्टेड है उनका भी पार्ट कवर हो जाए, एंड then class twelfth शुरू हो जाएगा। और जो हाई वेटेज चैप्टर्स है ना बच्चों, वो पहले कराए जाएंगे। तो इसकी जो मेथडोलॉजी है वो बहुत सोच समझ के बनाई गई है। इसमें आप जल्द ही एनरोल कर लें। डिस्क्रिप्शन में इन बैचेस की डिटेल जो है, डिटेल्ड वीडियो जो है वो मैंने डाल दिया है, तो आप देखना चाहते हैं वहां से देखिए, और ऐप या वेबसाइट पे जाके आप एनरोल कर सकते हैं तुरंत और अपनी जर्नी को स्टार्ट कर सकते हैं। जो बच्चे इस वीडियो को बाद में देख रहे हैं वो नेक्स्ट फेज जो है उसमें आ सकते हैं। बाय the way आप बाद में देख रहे हैं, एडवांस के बाद देख रहे हैं या तो आप बाद वाले फेज में भी आ सकते हैं, लेकिन जो अभी देख रहे हैं वो जल्द ही अपनी जर्नी को स्टार्ट करें। ओके बच्चों, यहाँ पे आपको मेंटरशिप मिलने वाली है, मैं आपको गाइड करने वाला हूँ। हमारी जो बेस्ट टीचर्स हैं कोर टीम है इंक्लूडिंग मी, हम आपको पढ़ाने वाले हैं। और सबसे बड़ी बात आपके लिए जो मेंटरशिप है, वीकली गाइडेंस है, ऑन कॉल फैसिलिटी है, टीचर्स के साथ आप बात कर सकते हो। ये फैसिलिटीज आपको कहीं नहीं मिलती। और एक बात मैं आपको बताना चाहता हूँ, ये कोर्स सस्ता वाला कोर्स नहीं है, लेकिन सबसे अच्छा है। It is not a सस्ता वाला कोर्स, याद रखिए, है ना बच्चों। अब यहाँ पे मैं आपको बताना चाहता हूं कि मॉक टेस्ट, बहुत बार बच्चे क्या करते हैं, ये कॉमन मिस्टेक करते हैं कि सर पहले मैं पूरी थ्योरी कर लेता हूं, सिलेबस कंप्लीट कर लेता हूं, फिर मैं मॉक टेस्ट दूंगा। बेटा सिलेबस कंप्लीशन तो आपको दिसंबर तक करना है, अराउंड नवंबर एंड दिसंबर हो जाएगा। अब उसके बाद मॉक टेस्ट देने का समय ही कितना बचेगा? तो इसीलिए पहले से पार्ट टेस्ट तो दो, चैप्टर वाइज टेस्ट तो दो, जब जब मौका मिले एक एक घंटे का टेस्ट तो दो। तो एक तो आपको चैप्टर वाइज टेस्ट देने हैं, जितने ज्यादा चैप्टर वाइज टेस्ट दे सकते हो उतना बढ़िया। ओके, अगर आप एकलव्य वॉरियर बैच में हैं तो वहां तो आपको चैप्टर वाइज टेस्ट सीरीज मिल जाएगी। जो बच्चे डिफरेंट कोचिंग्स में हैं वो हमारा AOTS join कर सकते हैं, ATP online test series. ये इंडिया का one of the best test series है for JEE Main as well as advanced. वहां पे आपको चैप्टर वाइज टेस्ट सीरीज भी मिलती है along with part test and full test. इसमें फुल टेस्ट के आपको वीडियो सॉल्यूशंस भी मिलते हैं।
तो बच्चों यहाँ पे फुल लेंथ टेस्ट और चैप्टर वाइज टेस्ट, आपको चैप्टर वाइज टेस्ट तो हर वीक दीजिए, और जो फुल लेंथ टेस्ट है ये आप एटलीस्ट बाई वीकली, हर दो वीक में या तीन वीक्स में दीजिए पहले, और उसके बाद आप उसको जो एंड है, फॉर एग्जाम्पल जब एग्जाम पास आए तब आप एवरी वीक भी टेस्ट दे सकते हो, है ना। अब बच्चों ये जो मॉक टेस्ट है, जो भी बच्चे ऑनलाइन पढ़ रहे हैं, मैं उनको खास तौर पे बोलना चाहूँगा, गिव इट विद ऑनेस्टी, मक्कारी मत करना, ठीक है। बहुत बच्चे मैंने देखा है मक्कारी करते हैं, चीटिंग करके टेस्ट देते हैं, वैसा मत करिएगा, सोच समझ के टेस्ट दीजिएगा, ठीक है बेटा। अब यहाँ पे सिर्फ टेस्ट देने से काम नहीं चलता है, उनको एनालाइज भी करना होता है ताकि आप अपनी मिस्टेक्स को सुधारो। तो उसके लिए बच्चों आप सभी को टेस्ट एनालिसिस नोटबुक बनानी है। उस नोटबुक में आपको क्वेश्चन नंबर लिखना है और उसमें वो क्वेश्चन क्यों नहीं कर पाए या क्वेश्चन गलत क्यों हुआ उसका एनालिसिस करना है। शुरू में इसमें समय लगता है, लेकिन बाद में यही जो आपके लिए सबसे ज़्यादा जीवन दान, क्योंकि इंप्रूवमेंट तभी आएगा, नहीं तो इंप्रूवमेंट आएगा ही नहीं। गलतियां बार बार करते रहोगे, if you keep on repeating the same mistakes again and again, तो it will not help you बच्चे। Do you understand? तो टेस्ट को एनालाइज करना बहुत बहुत जरूरी है। तो बच्चों यहाँ पे इस पर्टिकुलर सेशन में मैंने आपके सारे सवालों के जवाब आई थिंक दे दिए हैं। सबसे इंपॉर्टेंट है, अगर आप ये पार्ट नहीं सही करते हैं, यानी सबसे इंपॉर्टेंट है सही vibrations, health, sleep quality and your food and praying to God, right. इससे आपको बहुत शक्ति मिलेगी। उस शक्ति का जब यूज करोगे तो मेंटल बैरियर टूटेगा, कॉन्फिडेंस बढ़ेगा। कॉन्फिडेंस बढ़ाने के लिए कंसेप्चुअल डेप्थ आनी चाहिए। कंसेप्चुअल स्ट्रेंथ के साथ साथ हमें प्रैक्टिस इतनी करनी है। और मैं आप सभी को बताना चाह रहा हूँ, कई बच्चे सोच रहे होंगे सर उसने रिवीजन के बारे में नहीं बोला। बेटा practice is the best form of revision. Revision के लिए आप अपने नोट्स को उठाओ, नोट्स को जल्दी से रीड करो और खट से क्वेश्चन करना चालू। सिर्फ थ्योरी, बहुत बार नहीं तो हम क्या करते हैं, थ्योरी को बार बार देखते रहते हैं, सिर्फ देखते रहने से नहीं होगा। Reattempt the good questions and notes को जल्दी से रिवाइज करो। जहां अटक जाओ उसको बाद में टीचर की हेल्प से पूछ लो दोबारा से, दिक्कत कहां है। Do you understand everyone? तो बच्चों ये सारा गेम है। I think you will break the mental barrier. And comment section में बच्चों जरूर बताना कोई और परेशानी अगर आप फेस कर रहे हो तो। I will make a video on that problem as soon as possible. आप टेलीग्राम कम्युनिटी का हिस्सा बन जाइएगा और लाइक जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट पर्टिकुलर सेशन में बच्चों। Bye bye, take care and love you all.